अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तुलबा, welcome to active learners point. ये bridge course है जमात सुवम के लिए, मज़मून माहौल का मुताला। अज़ीज़ तुलबा, आज है bridge course का पहला दिन और हम करने वाले हैं सरगर्मी नंबर एक। तो आज हम समझेंगे ग़िज़ा, ग़िज़ा की अहमियत, खाने का एहतमाम। तो बच्चों आइए ज़हन नशीन करें, दिन भर जो ग़िज़ाई अशिया और मशरूबात हमारे पेट में जाते हैं इन सबको मिलाकर खुराक कहते हैं। जो भी खाना हम लोग दिन भर खाते हैं, नाश्ते में, दोपहर में, जो भी हम खाते हैं इसे क्या कहते हैं? खुराक। हमारे खाने में सालन, चपाती या रोटी, दाल चावल जैसी अशिया शामिल होती है। तो हम दिन भर चपाती, रोटी, दाल चावल वगैरह जो खाते हैं, ये जो अशिया है ये क्या है? हमारी खुराक। हमें चाहिए कि घर में बनाई हुई सब ग़िज़ाएँ रग़बत से खाए। हमारी ग़िज़ा में पत्ते वाली सब्जियां भी शामिल होनी चाहिए। तो हमें ये चाहिए कि हमारे घर में जो जो भी चीज़ें बनाई जाती है उसे हम रग़बत से खाएं और उसके साथ साथ पत्ते वाली सब्जियां भी हमारी ग़िज़ा में हमें शामिल करना चाहिए। जैसे कि आपको यहाँ पर शक्ल में नज़र आ रहा है, पत्ते वाली जो सब्जियां हैं, पत्ता गोभी, पालक, भाजी, ये जो सब्जियां हैं आप अपनी ग़िज़ा में हमें शामिल करना है। और देखिए ग़िज़ा के साथ साथ हमारे जिस्म को पानी की भी ज़रूरत होती है, यानी कि उसी के साथ साथ पानी भरपूर पिया जाए जिसकी वजह से ग़िज़ा हज़म हो जाती है। यानी हमें ग़िज़ा खानी चाहिए और उसके साथ साथ भरपूर पानी पीना चाहिए। दिन भर में से हमें तकरीबन आठ गिलास पानी कम से कम पीना ज़रूरी है। उसके साथ साथ हमें चाहिए कि मुख्तलिफ़ किस्म के फल भी खाएं। जैसे हम हमारे ग़िज़ा में सब्ज़ी, रोटी, सालन, चावल वगैरह खाते हैं तो उसके साथ साथ हमें ग़िज़ा में फल को भी शुमार करना चाहिए और उसे भी खाना चाहिए। तो प्यारे बच्चों, अब हम देखेंगे ग़िज़ा की अहमियत। हम ग़िज़ा क्यों खाते हैं, क्यों ज़रूरी है? तो आपको तो पता ही होगा कि ग़िज़ा की वजह से हमारे जिस्म की नशोनुमा होती है और काम करने की ताकत मिलती है।
हम जो ग़िज़ा खाते हैं उससे क्या होता है, हमारा जिस्म बढ़ता है। आप पिछली क्लास में छोटे थे, अब आप थोड़े से बड़े हो गए, आपकी जो है हाइट है वो बढ़ गई और काम करने की ताकत भी हमें किससे मिलती है? ग़िज़ा से। हमारी हड्डियाँ मजबूत होती है, ग़िज़ा की मदद से खून तैयार होता है, है ना। अगर हम खाना नहीं खाएंगे तो हम कोई काम नहीं कर पाएंगे। इसके अलावा पिज़्ज़ा, बर्गर, वड़ा पाव जैसी ग़िज़ाई अशिया हमें हमेशा नहीं खानी चाहिए। यानी कि रोज़ाना ऐसी चीज़ें, पिज़्ज़ा, बर्गर वगैरह बाहर की अशिया जो है फ़ास्ट फूड हमें नहीं खाना चाहिए। उसी तरह चाय, काफ़ी, ठंडे मशरूबात हमेशा नहीं पीने चाहिए। चाय, काफ़ी और ठंडे मशरूबात जो है ये हमें ज़्यादा नहीं पीना चाहिए। प्यारे बच्चों, हमारे जिस्म को तंदुरुस्त रखने के लिए मुतवाज़न ग़िज़ा और पाबंदी से वर्जिश करना ज़रूरी है, जिसकी वजह से हमारे जिस्म की नशोनुमा अच्छी होंगी। अगर आपको सेहतमंद रहना है, तंदुरुस्त रहना है, तो आपको चाहिए कि आप मुतवाज़न ग़िज़ा खाएं और उसके साथ साथ पाबंदी से यानी रोज़ाना वर्जिश करें, जिसकी वजह से क्या होगा, आपकी जिस्म की नशोनुमा अच्छी होंगी, आप सेहतमंद रहेंगे। तो बच्चों, उम्मीद करती हूँ आप इतना अच्छे से समझ गए होंगे। चलिए अब हम मश्क करेंगे। सवाल नंबर एक आपको दिया हुआ है, कशीदा किए गए अल्फाज में से गलत लफ्ज़ पहचान कर काट दीजिए। तो यहाँ पर आपको जो अल्फाज कशीदा किए हुए, अंडरलाइन किए हुए नज़र आ रहे हैं, उसमें से जो गलत लफ्ज़ है उसको काट देना है। तो पहला है, हम फल पका कर बग़ैर पकाए खाते हैं। तो क्या हम फल को पका कर खाते हैं? नहीं। तो ये जो गलत है इसे हम काट देंगे, यानी कि हम फल को बग़ैर पकाए खाते हैं। ककड़ी कच्ची या तल कर खाई जाती है, तो हम ककड़ी को कच्ची ही खाते हैं, इसे हम तल कर नहीं खाते, तो तल को हम काट देंगे। रोटी या सालन तवे पर पकाते हैं, तो आपकी अम्मी तवे पर क्या पकाती हैं? रोटी, तो सालन को हम काट देंगे इस तरह से। तो बच्चों, सवाल नंबर दो है, ज़ैल में से सही मुतबादिल का इंतखाब कीजिए। तो आपको फ़र्स्ट दिया हुआ है यहाँ पे, सेहतमंद रहने के लिए सोनू को ज़ैल में से क्या खाना चाहिए। तो यहाँ पर हमने थोड़ी देर पहले ही पढ़ा कि सेहतमंद रहने के लिए हमें क्या खाना चाहिए। तो यहाँ आपको ऑप्शन दिए हुए हैं, बिस्किट, बे तली हुई अशिया, जीम फल, दाल है पिज़्ज़ा। तो हमें क्या खाना चाहिए? फल खाना चाहिए। तो जीम जो है फल, इस ऑप्शन को हम टिक करेंगे। सेकेंड क्वेश्चन है आपका, ज़ैल में से पत्ते वाली सब्जियां कौन सी है?
तो आपने देखा होगा मटर, चौली, पालक और आलू। तो पत्ते वाली सब्ज़ी कौन सी है? पत्ते किसको होते हैं? पालक को। तो हम टिक करेंगे पालक। थर्ड है, किस ग़िज़ाई शय के अखवा निकलने पर उसल तैयार की जाती है? तो आपने उसल खाई होगी तो आपको पता होगा कि अखवा किस में निकलता है। अलीफ है गेहूँ, बे बाजरी, जीम है मटकी और दाल है मकई। तो आपने देखा होगा जो जीम मटकी जो है उसमें अखवा निकलती है और उसे उसल तैयार की जाती है। तो जीम मटकी को हम यहाँ पर टिक करेंगे। सवाल नंबर तीन है, सही है या गलत लिखिए। घर पर पकाई गई हर शय रग़बत से खानी चाहिए। तो हमने पढ़ा था कि घर पर जो भी चीज़ें पकाई जाती है उसे हमें रग़बत से खाना चाहिए। तो ये जुमला क्या है? सही है। उसके बाद खुली हुई और बग़ैर ढकी हुई ग़िज़ाई अशिया खानी चाहिए। तो हमें इस तरह से नहीं करना है, ये जुमला क्या है? गलत है। उसके बाद है चॉकलेट, वेफ़र, आइसक्रीम जैसी अशिया हमें खानी चाहिए। तो ये चीज़ें भी हमें जो फास्ट फूड है वो नहीं खाना चाहिए। चॉकलेट चॉकलेट, ठंडे मशरूबात वगैरह हमें ज़्यादा नहीं खाना चाहिए। तो ये क्या है? गलत। तो बच्चों, उम्मीद करती हूँ आपको ये लेसन अच्छे से समझ में आया होगा। तो इसकी लिंक ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और हमसे जुड़िए। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो इसे लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thanks for watching.